नमस्ते, केम छो and welcome back to the series of confusing words. In today's video we will discuss these two confusing words, affluent versus effluent. तो देखते हैं इनके क्या मीनिंग होता है और इनको किस तरह से यूज़ किया जाता है। तो सबसे पहले देखते हैं Affluent विथ ए। तो इसका मीनिंग होता है having a great deal of money और वेल्दी, यानी ऐसा पर्सन जिसके साथ, जिसके पास बहुत सारा धन है, यानी कि जो धनी है, राइट। तो सिंपली Affluent का मतलब होता है बहुत ज़्यादा धनी होना या तो रिच होना, ओके। तो एग्जाम्पल्स देखते हैं। They were affluent but they put absolutely no premium on education. वो बहुत ज़्यादा धनी थे फिर भी उन्होंने एजुकेशन के ऊपर कोई एक्स्ट्रा जो है कि प्रीमियम खर्चा नहीं किया है, right. Another example, she married an affluent banker. उसने एक धनी बैंकर से शादी की, राइट। तो I hope समझ में आ गया होगा। Affluent का मतलब होता है सिंपली धनी होना या तो बहुत ज़्यादा पैसे होना। लेकिन ध्यान में रखिएगा ये जो Affluent है ये क्या है, ये एक एडजेक्टिव है। ये कैसे पता चला? तो देखिए जिन्होंने भी Parts of Speech का वीडियो देखा होगा उनको ये चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आ रही होगी। देखिए यहाँ पर क्या है, Affluent बैंकर। बैंकर ये एक क्या है, ये एक पर्सन है जो कि बैंक में जॉब कर रहा है, ओके। सो ये बैंकर सिंपली एक नाउन है क्योंकि ये एक पर्सन है और उसी के बारे में बताया गया है। बैंकर तो है लेकिन कैसा बैंकर है, Affluent बैंकर, यानी कि एक धनी बैंकर, ओके। सो ये जो Affluent है ये क्या कर रहा है, इसी नाउन के बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रहा है, ओके। तो जो भी वर्ड है जो कि नाउन के बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रहा है उसको हम एडजेक्टिव कहते हैं, राइट। तो इसीलिए जो Affluent है ये भी एक एडजेक्टिव है। अब देखिए आपने एक और वर्ड सुना होगा एफ्लुएंस, राइट, एफ्लुएंस। तो देखिए एफ्लुएंस का मतलब क्या होता है, धनी होना, यानी कि पैसे होना, राइट। और Affluent का मतलब होता है सिर्फ धनी। I hope आपको समझ में आ रहा होगा इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है। तो अब देखते हैं Affluent विथ ई, इसका मीनिंग क्या होता है? तो इसका मीनिंग होता है लिक्विड वेस्ट और पॉल्यूशन, यानी जो भी फैक्ट्रीज में इसे हम देखते हैं कि जो केमिकल वाला लिक्विड जो है कि वेस्ट निकलता है तो उसको बोला जाता है Affluent, राइट। तो जो कोई भी लिक्विड वेस्ट है जो कि पॉल्यूशन क्रिएट कर सकता है उसको बोला जाता है Affluent. एग्जाम्पल देखते हैं, the chemical companies are poisoning our rivers with effluent, यानी जो केमिकल कंपनीज है वो हमारी रिवर्स को पॉल्यूटेड कर रही है, किसकी वजह से, विथ Affluent, यानी उनका जो लिक्विड वेस्ट है उसकी जो है उसकी वजह से हमारी जो रिवर्स है वो पॉल्यूटेड हो रही है। तो सिंपली Affluent का मतलब यही होता है liquid waste, right. So I hope समझ में आ गया होगा। ये दोनों वर्ड्स जो है वो सुनने में जो है कि सिमिलर लगता है, Affluent एंड Effluent, लेकिन इनके जो मीनिंग्स है वो टोटली डिफरेंट है। सो फर्स्ट जो Affluent है हमारा विथ ए, उसका मीनिंग होता है यहाँ पर वेल्दी यानी कि रिच, राइट, यानी धनी होना, धनी पर्सन। और Affluent का मतलब होता है सिंपली लिक्विड वेस्ट। सो यहाँ पर मैंने आपकी प्रैक्टिस के लिए कुछ क्वेश्चंस पुट किए हैं, तो कोशिश कीजिएगा इनके खुद से आंसर्स देने की। तो आपके क्या आंसर्स हैं मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा।
सो आई होप आपको ये वर्ड्स अच्छे से समझ में आए होंगे। और देखिए अगर आपको इन वर्ड्स की Parts of Speech समझ में नहीं आ रही है, जैसे कि देखिए अगर यहाँ पर Affluent या तो effluent वर्ड का यूज़ हुआ है और आपको ये समझ में नहीं आ रहा है कि नाउन है, एडजेक्टिव है, एडवर्ब है, क्या है, तो इसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बनाया है Parts of Speech के ऊपर, जिसमें मैंने आपको बहुत ही ईजी लैंग्वेज में एकदम प्रैक्टिकल वे में समझाया है कि किसी भी वर्ड की Parts of Speech को कैसे हम पता लगा सकते हैं। तो उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, बहुत ही इजी लैंग्वेज में मैंने वहाँ पर चीज़ें एक्सप्लेन करी हैं। और उस Parts of Speech के वीडियो के बाद में मैंने Parts of Speech की पूरी एक सीरीज़ कंटिन्यू करी थी, जिसमें मैंने आपको हर एक Parts of Speech यानी कि नाउन, प्रोनाउन, एडवर्ब, एडजेक्टिव सभी के ऊपर अलग से videos भी दिए हैं। और उसमें मैंने क्या किया है, जैसे फॉर एग्जांपल देखिए अगर नाउन के ऊपर मैंने वीडियो दिया है तो उसमें मैंने नाउन क्या है वो एक्सप्लेन किया है, और उसके बाद में नाउन के ऊपर बेस्ड जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रूल्स हैं हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, उन सारे रूल्स को मैंने वहाँ पर एक्सप्लेन किए हैं। सो Parts of Speech की पूरी सीरीज़ अवेलेबल है जिसमें मैंने हर एक टॉपिक को उठाया है और सारे रूल्स को वहाँ पर मैंने कवर किया है। तो वो जो, अ, प्लेलिस्ट है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो कोशिश कीजिएगा उस सीरीज़ को एक बार पूरी गो थ्रू करने की। सो, आज का वीडियो आपको कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा। तो मिलता है दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.